Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं सबका इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है स्टडी विद PN LODHA। मित्रों, reet शिक्षक भर्ती 2020 हेतु हिंदी शिक्षण विधियों के जो 1000 क्वेश्चन चल रहे हैं उसमें टेस्ट नंबर 20 आज आपके लिए लेकर आया हूं। आपको इसके बाद में विज्ञान शिक्षण का वीडियो भी मिल जाएगा साथियों। विज्ञान और गणित की जो टीचिंग मेथड की जो टेस्ट सीरीज शुरू की है उसका वीडियो भी बिल्कुल आपको मिल जाएगा। और साथ ही साथ मैं हर वीडियो में बता रहा हूँ कि संडे के दिन आपके सभी के लिए, आप सभी के लिए, जो आप लेवल फर्स्ट से हो चाहे लेवल सेकंड से हो, चाहे आपके एसएसटी है, हिंदी है या फिर आपके साइंस मैथ्स है, सभी के लिए पूरे 150 प्रश्नों का बिल्कुल सिलेबस के अकॉर्डिंग जिस प्रकार आपका एग्जाम, reet का एग्जाम मेन एग्जाम होगा, उसी प्रकार से टेस्ट ये लेकर आ रहा हूँ, मेगा टेस्ट। तो उसको जरूर देखे साथियों, जरूर से जरूर। उसमें मेरिट भी बनाई जाएगी। उसका टाइम देखिए, सुबह 8 बजे मैं सारे टेस्ट डालूंगा, एक साथ 3 टेस्ट डालूंगा, लेवल फर्स्ट के लिए अलग, लेवल सेकंड वालों के लिए एसएसटी के लिए अलग और लेवल सेकंड में साइंस मैथ्स के लिए अलग। 8 बजे से 10 बजे तक का टाइम रहेगा, 10 से 11 के बीच में, 10 से 11 क्या सॉरी, 10 बजे से लेकर 15 मिनट का टाइम दूंगा, दस बज के पंद्रह मिनट तक मैं बिल्कुल व्हाट्सअप नंबर दूंगा एक, उस पर आपको मैसेज करना है और अपनी आंसर की और अपना नाम पता मैसेज करना है, ताकि आपका जो, आपकी जो मेरिट बनकर तैयार हो उसमें बिल्कुल अच्छी तरह से मैं मेरिट बना सकूं। और अगले दिन बिल्कुल आप सभी को आपका रिजल्ट और कौन सा स्थान आपका आएगा बिल्कुल निःशुल्क ये चीज़ें मैं बताने वाला हूं साथियों। तो चलिए शुरू करते हैं इस टेस्ट को। आपका प्रथम प्रश्न इसमें आता है वो है, प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण के संदर्भ में सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है? तो यहाँ पर चार विकल्प है। बच्चे लिखी एवं छपी सामग्री को बोलकर पढ़ सकें, अक्षरों को जोड़ जोड़कर पढ़ सके, शब्दों को जोड़ जोड़कर वाक्य पढ़ सके और लिपि या छपी सामग्री का अर्थ समझ सके। तो साथियों यहाँ पर आपको सही आंसर बताना है, इसका सही आंसर क्या रहेगा? मित्रों इसका जो राइट आंसर है वो रहेगा आपके लिखी या छपी सामग्री का अर्थ वो समझ सके। ये भाषा शिक्षण के संदर्भ में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि पढ़ना एक अलग चीज़ है और पढ़कर समझना अलग चीज़ हो जाता है साथियों। तो चौथा विकल्प आपका यहाँ पर प्रश्न नंबर 1 में सही रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 2 पे चलते हैं। आपका जो सेकंड प्रश्न है वो आता है, छात्रों में भाषा कौशलों के विकास को बढ़ावा मिल सकता है जब उन्हें एक आपस में वार्तालाप व खेल के अवसर प्रदान किए जाए, अपने संदेशों के प्रतिपादन के लिए उन्हें प्रोत्साहन दिया जाए, विभिन्न संदर्भों में शब्द के अर्थों का प्रदर्शन किया जाए और उपरोक्त सभी। तो साथियों जो छात्र हैं उनमें भाषा कौशलों का जो विकास है यहाँ पर उपरोक्त सभी से बढ़ावा मिल सकता है। तो चौथा विकल्प आपका प्रश्न नंबर 2 में बिल्कुल सही रहने वाला है। देखिए प्रथम विकल्प सही है, दूसरा तीसरा भी सही है, कुछ भी यहाँ गलत नहीं है, इसलिए यहाँ चौथा विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न नंबर 3 देखेंगे मित्रों। आपका तीसरा प्रश्न आता है, शब्द का अर्थ स्पष्ट करने हेतु कौन सा तरीका सर्वाधिक उपयुक्त है?
वाक्य का प्रयोग करना, व्याख्यान आप उस पर दोगे, भ्रमण कराने ले जाओगे या चित्र निर्माण करवाओगे। तो साथियों देखिए, यहाँ पर भ्रमण और व्याख्यान तो बिल्कुल आपको बिल्कुल गलत लग रहा होगा, क्योंकि ये तो बिल्कुल ही गलत है। किसी शब्द का अर्थ स्पष्ट करने के लिए व्याख्यान देना, भ्रमण करवाना, ये तो गलत हो गया। राइट आंसर क्या रहेगा? वाक्य का प्रयोग करना, मतलब प्रथम विकल्प आपका यहाँ पर सही रहेगा प्रश्न नंबर तीन में। मित्रों अगला प्रश्न देखेंगे, कविता शिक्षण के रचनात्मक उपागम का अर्थ क्या है? विकल्प एक है अर्थ और रचना सर्जन के क्षमताओं का विकास करना, कविता पढ़कर छंद और अलंकार बताना, कविता पढ़कर छंद और रस की पहचान करना और कविता का केवल संगीत में पाठ करवाना। तो साथियों कविता शिक्षण के रचनात्मक उपागम का अर्थ होता है अर्थ और रचना सर्जन के क्षमताओं का विकास करना। प्रथम विकल्प प्रश्न नंबर चार में सही रहेगा मित्रों। अगला प्रश्न पांच देखेंगे, हिंदी भाषा की कक्षा में शुद्ध उच्चारण पर अत्यधिक बल देने से बच्चों के उच्चारण में तुरंत सुधार एकदम निश्चित है। बच्चे कक्षा में बोलने में संकोच करने लग सकते हैं। बच्चे शुद्ध उच्चारण के महत्व को एकदम समझ जाएंगे और बच्चों का लेखन भी सुधर जाएगा। तो साथियों शुद्ध उच्चारण पर अत्यधिक बल दिया जा रहा है हिंदी भाषा की कक्षा में, अत्यधिक शब्द आ रहा है, उस आधार पर ही आपको आंसर देना है और उस आधार पे आपका सही आंसर रहेगा बच्चे कक्षा में बोलने में संकोच करने लग सकते हैं। क्योंकि देखिए शुद्ध उच्चारण पर आप बहुत ज़्यादा बल दे रहे हो तो हो सकता है बच्चों का जो उच्चारण है वो डरने लग जाए, संकोच उनका आ, मन में आ जाए कि यार मैं अशुद्ध उच्चारण करूंगा तो फिर हो सकता है मुझे कोई सज़ा मिल जाए। इसलिए यहाँ पर दूसरा विकल्प आपका सही रहेगा साथियों। नेक्स्ट प्रश्न नंबर छः पे चलते हैं। निम्न में से कौन सा बिंदु कविता शिक्षण के सामान्य उद्देश्य से मेल नहीं खाता है? छात्रों की कल्पना शक्ति का विकास करना, छात्रों की तर्क शक्ति का विकसित होना, छात्रों की सौंदर्यानुभूति बढ़ाना और छात्रों के उदात्त भाव का संवर्धन करना। तो देखिए कविता शिक्षण का जो सामान्य उद्देश्य है उसके अंदर कल्पना शक्ति का विकास भी आ जाता है, सौंदर्यानुभूति बढ़ाना भी होता है और छात्रों के उदात्त भाव का संवर्धन करना भी होता है। लेकिन जो दूसरा विकल्प है छात्रों की तर्क शक्ति विकसित होना, ये कविता शिक्षण के सामान्य उद्देश्यों से मेल नहीं खाता है। इसलिए आपका दूसरा विकल्प प्रश्न नंबर छः में बिल्कुल सही रहेगा साथियों। अगला प्रश्न नंबर सात देखेंगे, सृजनात्मक स्तर के लिए आवश्यक है।
विषय वस्तु आधारित प्रश्न, मुक्त उत्तर देने वाले प्रश्न, एक अत्यंत अनुशासित कक्षा की और प्रत्यक्ष शिक्षण एवं प्रत्यक्ष प्रश्न। तो सृजनात्मक स्तर की यहाँ पर बात की जा रही है। तो साथियों, जब मुक्त उत्तर वाले प्रश्न बच्चों को आप दोगे तो यहाँ पर ये सृजनात्मकता को फायदा पहुंचाएगा। कैसे? क्योंकि मुक्त उत्तर में जो छात्र है वो खुद के विचार वहाँ पर अभिव्यक्त करेगा, तो उसमें कुछ नवीनता, मौलिकता भी आ जाएगी साथियों। दूसरा विकल्प आपका सही रहेगा इस प्रकार से प्रश्न नंबर सात में। अगला प्रश्न नंबर आठ देखेंगे। पूनम अपने विद्यार्थियों को पढ़ाते समय सर, दृश्य श्रव्य सामग्री का प्रयोग करती है। पूनम नाम की एक अध्यापिका है, वो अपने बच्चों को, विद्यार्थियों को, छात्रों को पढ़ा रही है। उस समय वो दृश्य सामग्री का भी और श्रव्य सामग्री का भी प्रयोग कर रही है। तो इसका प्रमुख कारण है कि वह कक्षा के सभी बच्चों को नियंत्रण में रखती है, सभी बच्चों की आवश्यकताओं को संबोधित करती है, सभी बच्चों की रुचि का ध्यान रखती है और सभी बच्चों का मनोरंजन करती है। तो साथियों, मनोरंजन करना और नियंत्रण में रखना ये तो गलत हो गया। अब आपके सामने दूसरा और तीसरा विकल्प है, तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो रहेगा सभी बच्चों की रुचि का ध्यान रखती है, क्योंकि श्रव्य दृश्य सामग्री में जो प्रतिभाशाली हो या सामान्य बालक हो या फिर मंदबुद्धि बालक या कमजोर बालक भी, आप पिछड़े बालक भी उसको कह सकते हो, तो उन सभी बालकों की अलग-अलग रुचियां होती है और उसी प्रकार से शिक्षण सामग्री का प्रयोग कर सकते हैं। तो तीसरा विकल्प आपका सही रहेगा साथियों प्रश्न नंबर आठ में। अब हो सकता है आप इसको दूसरा विकल्प भी सही माने, लेकिन आपकी फर्स्ट चॉइस तीसरा विकल्प रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न नंबर नौ, कक्षा आठ के बच्चों को सतत आकलन करने में सबसे अधिक महत्वपूर्ण क्या है? लिखित परीक्षा, भाषा प्रयोग की क्षमता, मौखिक परीक्षा और व्याकरण की जानकारी। तो साथियों, सतत आकलन करने में सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर है आपके भाषा प्रयोग की क्षमता, कि किस प्रकार बच्चे भाषा प्रयोग करते हैं, उनकी आखिर भाषा प्रयोग करने की क्षमता कैसी है, कितनी है। तो साथियों यहाँ पर आपका दूसरा विकल्प सही रहेगा प्रश्न नौ में। अगला प्रश्न नंबर दस देखेंगे, आपके दसवां प्रश्न है, बच्चे की भाषा समाज के साथ संपर्क का ही परिणाम है, यह विचार किसका है? पियाजे का, चोमस्की का, स्किनर का और वाइगोत्स्की का। तो मित्रों यहाँ पर जो राइट आंसर है वो रहेगा आपके वाइगोत्स्की का। उपरोक्त जो विचार है ये किसके द्वारा दिया गया है? वाइगोत्स्की के द्वारा दिया गया है कि बच्चे की जो भाषा है वो समाज के साथ संपर्क का ही परिणाम होती है साथियों। चौथा विकल्प आपका सही रहेगा प्रश्न नंबर दस में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर ग्यारह, भाषा अर्जन करने की स्थिति में बच्चे भाषिक नियमों को स्वाभाविक रूप से रटते हैं, कभी भी कोई त्रुटि नहीं करते हैं, अधिकतर बच्चे त्रुटियां ही करते हैं और भाषिक नियमों को स्वाभाविक रूप से ग्रहण करते हैं। तो मित्रों, भाषा अर्जन करने की स्थिति की अगर बात करें तो यहाँ पर बच्चे जो भाषिक नियम है उनको स्वाभाविक रूप से ग्रहण करते हैं। चौथा विकल्प आपका सही रहेगा ग्यारहवें प्रश्न में। मित्रों, किसी भी प्रश्न पर अगर डाउट हो तो बिल्कुल आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर लीजिए। बिल्कुल मैं सभी के जवाब तो नहीं दे पाता हूँ, लेकिन कोशिश करता हूँ कि आपकी जो समस्याएं हैं उनका निदान करूँ साथियों, उनका उपचार करूँ, निदान तो क्या करूँ। प्रश्न है बारह देखेंगे आपके, बारहवां प्रश्न है, मूल्यांकन उपयोगी है, किस लिए उपयोगी है? छात्र की प्रवृत्ति जान, जानने में, छात्र की कक्षा उपस्थिति जानने में, छात्रों के आचरण जानने में और कोई नहीं। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि इसमें कोई नहीं तो आप हटा देंगे, लेकिन यहाँ पर जो ये प्रवृत्ति शब्द है इसकी जगह आएगा छात्र की प्रगति जानने में। मतलब प्रवृत्ति लिखा हुआ है ये, लेकिन वहाँ पर क्या आना चाहिए? प्रगति आना चाहिए साथियों। तो इस प्रकार आपका प्रथम विकल्प सही है कि छात्र ने कितनी प्रगति की है ये जानने में मूल्यांकन उपयोगी है। उपस्थिति जानने के लिए तो आपको अटेंडेंस रजिस्टर देख लेना चाहिए, आचरण जानने में देखिए अलग चीज़ें हो जाती है ये। तो यहाँ पर आपका प्रथम विकल्प सही है प्रश्न नंबर बारह में। यहाँ पर प्रवृत्ति की जगह आपको याद रखना है प्रगति जानने में। प्रश्न तेरह पे चलते हैं मित्रों, श्रुतलेख से किस कौशल का अधिक विकास होता है? श्रवण और लेखन कौशल का, वाचन और लेखन कौशल का, श्रवण और वाचन कौशल का और लेखन और वाचन कौशल का। तो श्रुतलेख मतलब सुनकर लिखना, दो चीजें हो रही है, एक तो सुनना और एक लिखना, मतलब यहाँ पर आपका फर्स्ट विकल्प सही है प्रश्न तेरह में। अगला प्रश्न नंबर चौदह, यदि कोई छात्र अशुद्ध लिखता है तो क्या उपचार करेंगे? निदानात्मक परीक्षण, उपचारात्मक शिक्षण, माँ बाप से शिकायत और उसे दंड देंगे। साथियों तीसरा और चौथा विकल्प तो बिल्कुल गलत हो गया। अब देखिए अशुद्ध लिख रहा है तो फिर उसका डायरेक्टली आप उपचारात्मक शिक्षण कर सकते हो। निदान में तो क्या उसको जो कमजोरी आती है, जो समस्या आती है, उसको जानने के लिए निदान किया जाता है साथियों। तो दूसरा विकल्प सही है। आज का अंतिम प्रश्न नंबर पंद्रह, लेकिन वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक शेयर, शेयर करना नहीं भूले साथियों। और बिल्कुल लगातार टेस्ट सीरीज के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हो। reet की विशेष तैयारी इस चैनल पर कराई जाती है। प्रश्न पंद्रह पे चलते हैं, पढ़ना सिखाने के लिए साहचर्य प्रणाली का निर्माण किसने किया? मैडम मारिया मोंटेसरी ने, मेंजिल ने, फ्रोबेल ने या जॉन ड्यूवी ने? तो साथियों साहचर्य विधि या साहचर्य प्रणाली का निर्माण करने वाली थी मैडम मारिया मोंटेसरी। प्रथम विकल्प सही रहेगा प्रश्न नंबर पंद्रह में। तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं कितने क्वेश्चन सही हुए और ये प्रश्न आपको कैसे लगे साथियों। बिल्कुल शानदार प्रश्न मैं आपके लिए लेकर अगली बार वापस जल्द ही आने वाला हूं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद साथियों।